यहाँ पे हमारे पास में भैया moto Edge 20 fusion और ये काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो रहा है इस समय। और एक और डिवाइस यहाँ पे Poco X3 Pro, ये तो ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है गाइस। तो इन दोनों के बीच में यहाँ पे एक कंपैरिजन तो बनता ही है। और भैया पोको तो है सस्ता, लेकिन यहाँ पे मोटो जिसका प्रोसेसर मुझे ऐसा लगता है कि पोको से बराबर हो सकता है या फिर उससे थोड़ा कम है। तो भैया ये काफ़ी ज़्यादा डाउट है काफ़ी सारे लोगों के दिमाग में। तो इसी चीज़ को हम इस video में क्लियर करेंगे कि Speed Test में यहाँ पे हम लोग टोटली भैया परफॉर्मेंस बेस्ड ये Speed Test है। एक चीज़ गाइस मैं आपको शुरुआत में ही बता दूं, यहाँ पे भैया मोटो की जो स्क्रीन है ना वो काफ़ी ज़्यादा बेटर निकल के आती है पोको से। लेकिन भैया जो pubg लवर्स है ना यार, वो ज़्यादा स्क्रीन पे ज़्यादा जाते नहीं है, वो बेसिकली परफॉर्मेंस पे ही रहते हैं। तो भैया चलिए आ जाइए सारे के सारे pubg लवर्स, आप लोगों के लिए ये वाली video बनाइए, देखते हैं कि भैया दोनों में से कौन सा फ़ोन ज़्यादा बेटर परफॉर्म करता है। तो चलिए now let get started. तो भैया इस Performance Speed Test में सबसे पहले भैया बूट टेस्ट, बूट टेस्ट का जादू अभी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे दोनों को एक साथ हमने यहाँ पे स्विच ऑफ पे लगाया है, लेकिन भैया मोटो जो कि यहाँ पे थिंक शील्ड के द्वारा प्रोटेक्टेड है, भैया इतनी जल्दी बूट होता है। आप देखिए भैया प्योर एंड्रॉइड एक्सपीरियंस का फ़ायदा देखिए, यहाँ पे एम आई यू आई लिख करके आ रहा है, तब तक वो बूट होकर अनलॉक भी होया गया, आपको जो काम करना है वो कर भी सकते हैं। तो ये दोनों के बीच में डिफरेंस लगा भैया बूट टेस्ट में। और इसके बाद गाइस यहाँ पे internet speed test, internet speed test भैया इंटरनेट की स्पीड बढ़िया आएगी तभी तो pubg वगैरह बढ़िया चलेगा। तो आप देख ले भैया पोको में भैया डाउनलोडिंग आ रही है 55.2 की और अपलोडिंग आ रही है यहाँ पे 86.5 की, काफ़ी ज़्यादा आ गई ना भाई। लेकिन यहाँ पे अगर मोटो की बात कर लें तो भैया मोटो 51.2 दे रहा है जो कि लमसम में पोको के बराबर है। लेकिन भैया अपलोडिंग स्पीड काफ़ी कम आ गई 53.3। एक बार दोबारा से रीचेक करते हैं, पोको में दोबारा से अगर चेक करें तो भैया डाउनलोडिंग आ रही है 58.7 की और अपलोडिंग अगेन 78.5 की। और अगर मोटो में इस बार चेक करें तो भैया डाउनलोडिंग तो यहाँ पे पोको की जितना ही दे रहा है लमसम में 50.5 आ रही है, कोई बहुत ज़्यादा पीछे नहीं है पोको से। लेकिन अगर वही हम उसकी बात कर लें तो भैया 53.3 की आई है अपलोडिंग। इंटरनेट Speed Test के बाद जहां पे पोको आगे निकल गया था भैया सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट, दोनों की सीपीयू पे इंटेंसिव प्रेशर डाला जाएगा और देखा जाएगा कि भैया परफॉर्मेंस किसकी ज़्यादा बेटर स्टेबल निकल के आती है। ठीक है, तो इस मामले में आप देख सकते हैं रिजल्ट भाई यहाँ पे आ चुका है। पोको में काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएशन से आप देख ले, और वही भैया मोटो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बैलेंस लेकर के आए। लेकिन अगर परफॉर्मेंस की बात करें तो थ्रॉटलिंग तो सिक्सटी सेवन परसेंट हुई सबसे ज़्यादा यहाँ पे पोको में, लेकिन परफॉर्मेंस में वन लाख नाइन्टी सिक्स जा रहा है पीक उसका पोको का, और ये मोटो का देखिए वन लाख सिक्सटी फोर थाउजेंड। तो ये डिफरेंस तो है भाई।
इसके बाद गाइस यहाँ पे Kine master video rendering test दोनों में ही यहाँ पे काइन मास्टर ओपन करके काइन मास्टर की इंटरनल वॉलपेपर को लाइन बाय लाइन सेलेक्ट करके सेम क्वालिटी में वीडियो को यहाँ पे एक्सपोर्ट पे लगाएंगे और देखते भैया कौन पहले वीडियो को एक्सपोर्ट लगा देता है। एक चीज़ आप लोगों को बता दूं यहाँ पे भैया जो मोटो है ना भाई, वो सीपीयू थ्रॉटलिंग में तो काफ़ी कम कर रहा था, लेकिन परफॉर्मेंस थोड़ी सी कम थी, पर थ्रॉटलिंग के मामले में थोड़ा सा पोको ज़्यादा थ्रॉटल कर रहा था, लेकिन परफॉर्मेंस ज़्यादा आने की वजह से काफ़ी हद तक कि वो कोप अप कर जा रहा था। लेकिन गाइस यहाँ पे काइन मास्टर में देखिए भैया, यहाँ पे स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर पोको में कितना बढ़िया परफॉर्म किया और भैया मोटो अभी भी यहाँ पे एक्सपोर्ट ही कर रहा है। इसके बाद गाइस यहाँ पे ऐप ओपनिंग Speed Test नहीं किया तो Speed Test कहाँ है का, तो भाई चलिए भाई यहाँ पे सोशल मीडिया में इंस्टाग्राम भैया पहले मोटो ने ओपन कर दिया है, ट्विटर देख लें तो ट्विटर भी पहले मोटो ने ओपन कर दिया है। उसके बाद शॉपिंग एप्लीकेशन अमेजॉन देखते हैं तो भैया अमेजॉन पहले यहाँ पे पोको ने ओपन किया है। इसके बाद यहाँ पे फ्लिपकार्ट अगर देखें तो फ्लिपकार्ट दोनों लमसम में बराबरी थे। डीआरएम इन्फो में भैया दोनों में ही वाइड वाइन एल वन का सर्टिफिकेशन यहाँ पे देखने को मिल जाता है। थोड़ा सा ब्राइटर रह गई है स्क्रीन, दिखाई नहीं दिया, पर दोनों में वाइड वाइन एल वन है। लेकिन भाई यहाँ पे अमेजॉन प्राइम में यहाँ पे ज़्यादा बेटर क्वालिटी में पोको प्ले करता है वीडियो को। उसके बाद यूट्यूब में भैया यहाँ पे मोटो ने पहले ओपन किया, दोनों सेम क्वालिटी की वीडियो प्ले करते हैं यूट्यूब में। उसके बाद अगर ब्राउजिंग स्पीड में देखें तो भैया यहाँ पे कई बार मैंने कई बार किया तो कभी यहाँ पे एक आध बार भाई मोटो आगे मोटो आगे निकल रहा था, लेकिन ज़्यादातर पोको ही भाई आगे था, ठीक है। तो ये तो मैं कंफर्म कर सकता हूँ ब्राउजिंग स्पीड के मामले में। इसके बाद भैया गेमिंग एप्लीकेशन, तो टेम्पल रन देखिए भैया, अब आएगा ना रियल टेस्ट, देखते भैया पहले कौन ओपन कर देता है एप्लीकेशन को। आधे से भी ज़्यादा का डिफरेंस निकल के आ रहा भैया मोटो और पोको में, ये था। इसके बाद pubg दिखा देता हूँ आपको, pubg भी देखा आपने, यहाँ पे दोनों में ही एक साथ मैंने यहाँ पे ओपन करने की कोशिश करी है और आप देख लें भैया यहाँ पे pubg पहले पोको में हो चुका है और मोटो अभी भी ओपन ही कर रहा है। और आप देख ले भैया यहाँ पे ग्राफिक्स में भैया एच डी आर एक्सट्रीम मिलता है पोको में, और वहीं अगर आप मोटो में देखेंगे तो भैया केवल यहाँ पे अल्ट्रा तक का सपोर्ट है और वो भी एच डी में हाई का सपोर्ट है। ये तो होगी pubg की बात। इसके बाद रैम मैनेजमेंट भी आप लोगों को दिख-, आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पे भैया काफ़ी सारी एप्लीकेशन पहले से ओपन थी और एक चीज़ मैं बता दूँ, इसके अंदर मैंने आ, जो मोटो है ना उसमें रैम बूस्ट को मैंने कर रखा है ऑफ, ठीक है। हालांकि रैम बूस्ट का ऑप्शन मिलता है मोटो में, पर रैम बूस्ट का ऑप्शन आपको पोको में नहीं मिलता है। उसके बाद एंटू टू बेंचमार्क आ गया। अगर वीडियो पसंद आई है, टू द टॉपिक रखा था, टू द पॉइंट रखा था, तो भैया लाइक तो बनता, लाइक करके जाना भाई, बता रहा हूँ। और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से ज़रूर कर लें और वीडियो को पॉज करके अपना ये एंटू टू बेंचमार्क का स्कोर चेक कर सकते हैं।